श्रीलंका की तरह नेपाल में भी आर्थिक मंदी की हालत देखने को मिल रही है। हम जानेंगे इस वीडियो में। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन को भी दबा दो। न्यूज़ में देखने को मिल रहा है कि विदेशी मुद्रा के भंडार में गिरावट के कारण नेपाल में विलासिता की वस्तुओं के आयात पर प्रतिबंध लगाया गया है। नेपाल के केंद्रीय बैंक के तरलता की कमी और विदेशी मुद्रा के भंडार में गिरावट के हवाले देते हुए वाहन और अन्य लग्जरी वस्तुओं की आयात पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है नेपाल की सरकार ने। देश के केंद्रीय बैंक के नेपाल में राष्ट्रीय बैंक बैठक में ये निर्देश जारी किया है उन्होंने। फरवरी 2022 से हिमालय देश का सफल विदेशी मुद्रा भंडार था। 17 प्रतिशत घटावट के बाद यूएस डॉलर 9.75 माध्यम में 11.75 अमेरिकन डॉलर से अरब जुलाई 2021 केंद्रीय बैंक के अनुसार आंकड़े हैं ये। और विदेशी मुद्रा का भंडार अब केवल 6.7 महीनों के लिए वस्तु और सेवाओं के आयात को बनाकर रखने के लिए प्राप्त है, जो कि केंद्रीय बैंक के कम से कम सात महीने के लक्ष्य से कम है। शुक्रवार को नेपाल की राष्ट्रीय बैंक द्वारा आयोजित अर्थशास्त्र के वित्त पर राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित करते हुए शर्मा ने अफवाहों को खारिज कर दिया और नेपाल की श्रीलंका की तरह पतन के कगार पर थी। श्री शर्मा ने कहा कि नेपाल की आर्थिक व्यवस्था की श्रीलंका की तुलना करते हुए दहेज पैदा करने का बजाय हम इन सुधार पर ध्यान देते जरूरी है। उन्हें कहा कि नेपाल की आर्थिक उत्पादन और राजस्व प्रणाली के माध्यम तुलनात्मक रूप से बेहतर स्थिति में है और देश विदेश कर्ज में भारी प्रभावित नहीं है। हालाँकि श्री शर्मा ने स्वीकारा कि पेट्रोलियम उत्पादन और वाहन की विलासिता की वस्तु के उच्च आयात और कारण के देश विदेशी मुद्रा भंडार दबाव में था और आयात में अंकुश लगाने के लिए घरेलू उत्पादन बढ़ाने की आवश्यकता है। घटते विदेशी मुद्रा भंडार के बीच में नेपाली ने लग्जरी वस्तुओं पर आयात प्रतिबंध लगाया है।